Namaskar Doston, विधानसभा चुनाव के दौरान तीसरे मोर्चे का दम भरने वाले Rashtriya Loktantrik Party के supremo Hanuman Beniwal के दावों की हवा निकल गई है। घमंड में चूर Hanuman Beniwal की खिसियाहट अब अपने ही कार्यकर्ताओं पर निकल रही है। हालात ये हो गए हैं कि अपने नाम के नारे लगवाने के लिए खुद ही कहना पड़ रहा है। दोस्तों, वीडियो में जो नेताजी दिखाई दे रहे हैं वो हैं Hanuman Beniwal. चुनाव में न तो तीसरा मोर्चा दम दिखा पाया और ना ही बेनीवाल की पार्टी कुछ कर पाई। RLP ने इस चुनाव में 125 प्रत्याशी मैदान में उतारे, लेकिन केवल एक ही प्रत्याशी की जीत हो पाई। मतलब सिर्फ Khinvsar से RLP प्रत्याशी Hanuman Beniwal ने जीत दर्ज कराई है। पार्टी के दोनों विधायकों सहित बाकी सभी प्रत्याशियों को हार का मुंह देखना पड़ा है। हार के बाद बेनीवाल का खींच भरा एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। चुनाव के नतीजे आने के बाद बेनीवाल मतगणना केंद्र बीआर मिर्धा कॉलेज से बाहर निकल रहे थे। उसी दौरान के इस वीडियो में अपने समर्थकों को डांटते हुए वो नजर आ रहे हैं। ये देखिए, कुछ लोगों से मिलने के बाद जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं उनके समर्थक जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। हालांकि थोड़ी देर बाद नारे बंद हो जाते हैं। सबका जोश एकदम बुझी हुई तीली की तरह फुस हो जाता है। ये देखकर बेनीवाल कार्यकर्ताओं से भड़कते हुए क्या कहते हैं, जरा सुनिए।
अरे बोलो ना, मर गए क्या?
इसके बाद समर्थक दोस्तों एक बार फिर से Hanuman Beniwal जिंदाबाद के नारे लगाना शुरू कर देते हैं। बेनीवाल का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर छाया हुआ है। सुनील बिश्नोई नाम के एक यूजर लिख रहे हैं, भावी मुख्यमंत्री महोदय अब जय बोलने के लिए भी कार्यकर्ता रखने पड़ रहे हैं, क्या दिन आ गए हैं। आशीष कौशिक कह रहे हैं कि घमंड तो देखिए इनका, रस्सी जल गई लेकिन बल नहीं गया। कहावत Hanuman Beniwal पर बिल्कुल फिट बैठती है। इसी घमंड के कारण क्या दिन आ गए हैं, नारे लगवाने के लिए भी खुद ही कहना पड़ रहा है। दोस्तों आपको बता दें, RLP ने इस चुनाव में कई प्रत्याशी उतारे थे, लेकिन सभी को हार मिली। हालांकि उनकी पार्टी को दो दशमलव उनतालीस परसेंट वोट मिले, यानी RLP नेता नहीं जीत पाए, लेकिन उन्होंने दूसरों का गेम जरूर बिगाड़ दिया। पिछले विधानसभा चुनाव में RLP ने Khinvsar के अलावा नागौर की मेड़ता और जोधपुर की भोपालगढ़ की सीट पर जीत हासिल की थी। बेनीवाल ने यूपी के दलित नेता चंद्रशेखर रावण की आजाद समाज पार्टी से गठबंधन भी किया था, लेकिन ये उनके काम नहीं आ सका। 2019 में लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज कराने के बाद RLP एनडीए के साथ थी। हालांकि अग्निवीर और किसानों के मुद्दे पर वो उनसे अलग हो गए थे, लेकिन इस बार उन्होंने दूसरी पार्टियों का खेल तो बिगाड़ा ही, साथ ही खुद भी कोई कमाल नहीं दिखा पाए। इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।